बंधन बैंक,
जी देखिए, बंधन बैंक पर मैं काफ़ी बुलिश हूँ, मैंने रिकमेंड भी किया है। मुझे लगता है, मुझे पता नहीं उनका टाइम फ्रेम क्या है, अगर वो लंबा, देखिए अभी के लिए शॉर्ट टर्म के लिए एक रेंज में चल रहा है, इसका जो रेजिस्टेंस जोन है उसी पर ये कामकाज कर रहा है। 340 350 इसके लिए एक रेजिस्टेंस जोन है। अगर ये 350 340 350 को क्रॉस करेगा, इन that case आपको एक बड़ा मूव मिलेगा, क्योंकि वो वीकली चार्ट का ब्रेकआउट होगा। इन that case ये इमीडिएट टारगेट जो निकल के आते हैं वो 430 रहेगा। और I am very bullish on the banking and auto sector. मुझे लगता है ये शॉर्ट टर्म में nifty में हो सकता है और थोड़ा सा करेक्शन मिले, फिर से आपको 17,000 के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। ये मैं बोलने का बात यह है कि 500, 600, 1000 पॉइंट्स nifty मूव कर सकता है, लेकिन मीडियम टर्म के लिए मुझे लगता है बैंकिंग अगर मार्केट को चलना है, this year banking and autos can outperform. तो डेफिनेटली आप बंधन बैंक को एक्युमुलेट कर सकते हैं। मुझे लगता है ये स्टॉक यहाँ से 550 से लेकर 600 तक भी मीडियम टर्म में जा सकता है।
ठीक है। और जिस रेंज में सर ये काम करता है, अगर थोड़ा लंबे समय की बात करें तो उसी के हाइस के आसपास है। अगर ये ऊपर के लेवल्स को तोड़ लेता है तो एक बड़ा मोमेंटम भी मिल सकता है, बड़ा ब्रेकआउट भी मिल सकता
जी, बड़ा ब्रेकआउट मिल सकता है। और जिस तरह का वीकली चार्ट का फॉर्मेशन है, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न इसने बनाया है, इनवर्स हेड एंड शोल्डर, जो कि एक बुलिश पैटर्न होता है। और मुझे लगता है अगर मार्केट अगर रेंज बाउंड भी रहता है तो मुझे लगता है 1-2 हफ्ते में इसका ब्रेकआउट आ जाना चाहिए। मुझे लगता है कि ये इस नेक्स्ट मंथ तक ये हो सकता है 340 350 को क्रॉस कर जाएगा।
है। और उसको जी, और उसको तोड़ेगा तो उसके ऊपर बड़े अच्छा मोमेंटम भी दे देगा, तो वो भी चीज है।
तो आउटलुक मेरा काफी बुलिश है।
और Soumadeep जी जो कहने की कोशिश मुझे लगता है जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर मार्केट भले ही अपसाइड ना मूव करे, लेकिन अगर रेंज के अंदर में अगर फ्लैट भी चलता रहे तो भी ये मूव कर जाएगा। बस ये ना हो कि मार्केट खराब ना हो रहा हो, मार्केट इसको नीचे ना खींचे, तो बाकी तो चीजें ये अपने आप मेंटेन कर लेगा, मैनेज कर लेगा।
जी।
और जिस स्ट्रेंथ के साथ में जा रहा है और जिन लेवल्स के आसपास है, तो ये बिल्कुल क्रूशियल लेवल्स हैं और यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम और ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है। तो बढ़िया लेवल पे अच्छा स्टॉक देखा, ठीक है।